आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तो हमारा आज का क्वेश्चन है, can beats be produced when two sources of frequencies 550 hertz and 600 hertz superimpose. ठीक है, तो हमारे पास एक फ्रीक्वेंसी F1 है 550 हर्ट्ज और दूसरी फ्रीक्वेंसी F2 है 600 हर्ट्ज। तो क्या इन दोनों के बीच में बीट्स प्रोड्यूस होंगी? तो इसका आंसर है yes, beats will be produced. ठीक है, अगर प्रोड्यूस होंगी तो चलो पता करते हैं बीट फ्रीक्वेंसी क्या होगी। तो जो बीट फ्रीक्वेंसी है वो हमारे पास क्या होगी, 600 minus 550 which is 50 hertz. या यूँ बोल सकते हैं कि हमें 50 बीट्स पर सेकेंड सुनाई, मतलब ऑब्जर्व होने वाली है। पर अब क्वेश्चन ये है, will be we be able to hear the beats, क्या हम लोग इन बीट्स को सुन पाएंगे? तो इसका आंसर है नो, हम सुन नहीं पाएंगे इनको। रीज़न क्या है, हमारे ईयर को दो डिस्टिंक्ट साउंड्स को आइडेंटिफाई करने में तब हेल्प मिलती है, मतलब वो तब ये आइडेंटिफाई कर सकता है जब उन दोनों में one by tenth of a second से ज़्यादा का गैप हो, राइट। अगर किन्हीं दो साउंड्स के बीच में इतना गैप है तो हमारे कान को क्लियरली वो दो डिफरेंट साउंड्स की तरह सुनाई देता है और हम डिटेक्ट कर सकते हैं कि हाँ ये पहला साउंड, ये अगला साउंड। पर इसमें नोटिस करो यहाँ पे इसका मतलब क्या है, one tenth of a second, इसका मतलब हम एक सेकेंड के अंदर मैक्सिमम 10 डिफरेंट साउंड्स को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ठीक है, अगर ऐसा होता है तब हम लोग कर सकते हैं। पर यहाँ 50 बीट्स पर सेकेंड है तो एक सेकेंड के अंदर 50 डिफरेंट साउंड्स हमें देखने को मिल रहे हैं एक तरह से। ठीक है, इसका मतलब हमारे ईयर्स को पता नहीं चलेगा कि 50 डिफरेंट है, हमारे ईयर्स को ये एक कॉन्टीन्यूअस साउंड की तरह सुनाई देगा जिसकी फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज होती है। एक सिंपल 50 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी के साउंड की तरह ही हमें एक साउंड सुनाई देने वाला है। हमें ये एहसास नहीं होगा कि बीट्स प्रोड्यूस हो रही हैं और हर सेकंड में 50 बार डिफरेंट साउंड्स आ रहे हैं। तो I hope ये क्वेश्चन भी सबको समझ में आया होगा। ठीक है, तो चलो आगे बढ़ते हैं।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।